कक्षा 10 का विज्ञान का जो टॉपिक लक्ष्य सीरीज हम लोग लेकर चल रहे हैं, बोर्ड एग्जाम 2023 का टारगेट बना करके, उसका ये दसवां भाग मैं आप लोग के सामने लेकर आया हूँ, जिसमें महत्वपूर्ण प्रश्नों का जो कलेक्शन मैंने किया है। इसमें पहला चैप्टर चल रहा है हम लोग का prakash ka parawartan एवं अपवर्तन, और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे दूरी माप जो का दूरी मापने के लिए जो चिन्हों का नियम होता है, इस चिन्हों के नियम को समझेंगे, क्योंकि आप लोग को मालूम है कि जब तक ये चिन्हों का नियम आप नहीं समझते हैं तो सोच लीजिए कि आपको न्यूमेरिकल तो आएगा ही नहीं। तो इस चिन्ह को समझना बहुत ही ज़रूरी है। उसमें वस्तु की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी, उसके बाद फोकस दूरी का जो चिन्ह होता है बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है न्यूमेरिकल को लगाने के लिए, ठीक है ना। तो आइए चलते हैं, हम लोग देखते हैं। सबसे पहले हम लोग को ये समझना है दोनों दर्पणों के बारे में। ये तो हो गया आपका, आप लोग को मालूम है कि अक्ष जो है दो होते हैं। ये होता है आपका एक्स अक्ष, जिसको क्षैतिज अक्ष कहा जाता है, ठीक है ना। इसके बाद ये होता है आपका वाई अक्ष, जिसको ऊर्ध्वाधर अक्ष कहा जाता है। ये दोनों का जो कटान बिंदु होता है, इस कटान बिंदु को हम लोग क्या कहते हैं, मूल बिंदु कहते हैं। एक्स अक्ष और वाई अक्ष का जो कटान बिंदु है उसे मूल बिंदु कहा जाता है। यानी यहीं से कोई भी दूरी मापी जाती है। और आप लोग को मालूम है इस साइड में आएंगे एक्स अक्ष में तो ये दूरी धनात्मक सॉरी ऋणात्मक हो जाती है, इस साइड में जाएंगे तो धनात्मक हो जाती है। तो जो दर्पण का ध्रुव होता है वो दर्पण के ध्रुव को हम लोग यहीं पर आपतित बनाएंगे, ठीक है ना। ये दर्पण का ध्रुव हम लोग बना लिए यहाँ पे, ठीक है। ये दर्पण का ध्रुव हो गया यहाँ पे, ये हो गया अवतल दर्पण। और यहीं पर हम उत्तल दर्पण भी बना ले रहे हैं ताकि आपको एक ही फिगर में दोनों डायग्राम समझ में आ जाए, ठीक है ना। चलिए ये दो दर्पण हम बना लिए, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण, दोनों का एक कॉमन हम ध्रुव बना लिए यहाँ पे P, याद रखिए। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि ये जो दर्पण है, जो दर्पण आपको दिखाई दे रहा है, इससे इधर की जितनी दूरियां होंगी वो सभी दूरियां होगी ऋणात्मक, और इस साइड की जो दूरी होगी वो सभी दूरियां हो जाएगी धनात्मक। तो याद रखिएगा, इसको लिख लेते हैं यहाँ पे, इस साइड की समस्त दूरियां, समस्त दूरियां आपकी होती है ऋणात्मक। याद रखिएगा, इस साइड जितनी दूरियां हैं सब दूरियां आपका ऋणात्मक होता है, और इस साइड की जितनी दूरियां हैं वो समय सभी दूरियां जो होती हैं वो आपकी धनात्मक होती है। सभी दूरियां आपकी धनात्मक हो गई, ठीक है। अब देखते हैं अवतल दर्पण की बात करें तो यहाँ पे हो गया इसका मुख्य फोकस, यहाँ पर हो गया इसका वक्रता केंद्र। उत्तल दर्पण की बात करें तो यहाँ पर हो गया इसका मुख्य फोकस और यहाँ पर हो गया वक्रता केंद्र। इतनी बातें आपको समझ में आ गया। ये दोनों दर्पण का एक ही हम ध्रुव बना लिए हैं क्योंकि पास पास हटाकर रखा गया है, एक ही chinh niyam paripati से दोनों कंसेप्ट आपको समझ में आएगा। देखिए अब मान लीजिए वस्तु को यहाँ रख रहा है, यहाँ पे वस्तु को रखा जा रहा है, इस वस्तु का नाम रख दीजिए ए बी।
वस्तु को यहाँ रख दिए, इसका नामकरण रख कर दिए हम, ये हो गया ए बी। यहाँ से जब किरण आपतित होगी, चूंकि किरण आरेख हम इसलिए नहीं बना रहे हैं, इसके पिछली वीडियो में अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण में वस्तु की जो स्थिति है और प्रतिबिंब बनने की स्थिति है वो सब समझा दिए हैं। यदि आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देंगे, आप लोग वहाँ से वो वीडियो देख सकते हैं, ठीक है ना। तो किरण आरेख हम नहीं बताएंगे क्योंकि चिन्हों का नियम हमको पढ़ना है। मान लीजिए वस्तु हो गया ए बी और इसका प्रतिबिंब यहाँ पे बन गया, यहाँ पे ए डैश बी डैश। ध्यान से समझिएगा, अवतल दर्पण के द्वारा ये वस्तु ए बी का प्रतिबिंब मान लीजिए यहाँ पे बन गया ए डैश बी डैश। तो पहला तो पॉइंट आपको ये याद रखना है कि जितनी भी दूरियां होती है सभी दूरियां दर्पण के ध्रुव से मापी जाती है, यानी यहाँ से मापी जाती है, इस साइड वाली भी दूरी और इस साइड वाली भी दूरी। तो दर्पण के ध्रुव से जो वस्तु की दूरी होती है, जहाँ पर वस्तु स्थित होती है, उसकी दूरी को यूं से प्रदर्शित करते हैं। याद रखें, दर्पण के ध्रुव से वस्तु की दूरी को यूं से प्रदर्शित करते हैं। और कुछ देर के लिए आप को हम रोक रहे हैं, यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अगर जब पसंद आता है तो लाइक कर दीजिए वीडियो को, क्योंकि बहुत मेहनत करके आप लोग के लिए ही वीडियो बनाया जाता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, ठीक है ना। चलिए, तो ये हो गई वस्तु की दूरी। तो वस्तु की दूरी को किससे प्रदर्शित करते हैं, ध्यान से समझिए। तो दर्पण के ध्रुव से वस्तु की जो दूरी होती है इसको यूं से प्रदर्शित करते हैं, याद रखिएगा। दर्पण के ध्रुव से वस्तु की दूरी को किससे प्रदर्शित करते हैं, यूं से प्रदर्शित करते हैं। और यूं का मान देख ही रहे हैं, इधर की सभी दूरियां ऋणात्मक हैं, तो यूं का मान हमेशा ऋणात्मक होता है। और एक बात नोट कर लीजिए कि अवतल के लिए भी यूं का मान ऋणात्मक होता है और उत्तल के लिए भी यूं का मान ऋणात्मक होता है। हमेशा यूं का मान ऋणात्मक ही होता है क्योंकि वस्तु हमेशा हम बाएं साइड में रखते हैं। उसके बाद देख रहे हैं यहाँ पर इसी वस्तु का प्रतिबिंब यहाँ पर बन रहा है ए डैश बी डैश। तो इसका जो है ये दर्पण के ध्रुव से और प्रतिबिंब की जो दूरी है उसको भी से इंडिकेट करता है और भी से इंडिकेट कर रहा है। यदि प्रतिबिंब इसी साइड में बन रहा है तो याद रखिए भी का मान तो ऋणात्मक हो जाएगा, लेकिन यदि प्रतिबिंब इस साइड में बनता है तो भी का मान धनात्मक होता है, क्योंकि इस साइड की सभी दूरियां क्या होती है, धनात्मक होती हैं। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़े होंगे आप लोग तो आप लोग को मालूम होगा अक्षांशों के बारे में कि कहाँ पे कौन सा धनात्मक होता है या ऋणात्मक होता है। तो भी का मान ऋणात्मक होगा इस कंडीशन में जो अभी बनाए हैं हम, ठीक है ना। और अब देखिए इसकी फोकस दूरी क्या होती है, तो फोकस दूरी इसकी इसी साइड में होती है, इसीलिए अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वो होती है ऋणात्मक। अवतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है, ऋणात्मक। समझिए, दर्पण के ध्रुव से वस्तु की दूरी को यूं से प्रदर्शित करते हैं, इसका मान सदैव ऋणात्मक। दर्पण के ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी को भी से इंडिकेट करते हैं, इसका भी मान ऋणात्मक।
यदि प्रतिबिंब इसी साइड में बनता है, यदि प्रतिबिंब यानी वास्तविक प्रतिबिंब बनता है तो सोच लीजिए कि ऋणात्मक होगा, आभासी बनेगा तो धनात्मक उसका मान हो जाएगा। देखिए अब बात आती है उत्तल की। तो उत्तल में दर्पण के ध्रुव से और वस्तु की दूरी को भी यूं से प्रदर्शित करेंगे, इसका मान भी ऋणात्मक, लेकिन इसका प्रतिबिंब इस साइड में बनता है, यहाँ पे पी और एफ के बीच में बनता है। यहाँ पर जब बनेगा प्रतिबिंब, मान लेते हैं ये बना है ए डैश बी डैश, ये बना है उत्तल के द्वारा, यानी इस दर्पण के द्वारा इसी वस्तु का प्रतिबिंब बना है ए डैश बी डैश। तो इसका जो मान होगा, यहाँ पे प्रतिबिंब की दूरी को तो भी से इंडिकेट करेंगे, लेकिन इसमें क्या होगा, भी का मान ये ऋणात्मक है तो भी का मान ये क्या हो जाएगा, धनात्मक हो जाएगा। याद रखें दर्पण के ध्रुव से और प्रतिबिंब की दूरी का मान जो होगा धनात्मक हो जाएगा, ठीक है। उसकी फोकस दूरी, तो दर्पण के ध्रुव से फोकस की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं, और इसका फोकस दूरी याद रखिएगा क्या होता है, धनात्मक होता है। उत्तल की फोकस दूरी धनात्मक होता है। इतनी सारी चीज़ें हैं, इसको मैं संक्षिप्त रूप में आपको समझा दे रहा हूँ। देखिए हमेशा कोई भी दूरी दर्पण के ध्रुव से मापी जाती है, तो वस्तु की दूरी जो होगी दर्पण के ध्रुव से और वस्तु की दूरी, वस्तु की दूरी, इसका मान इसको यूं से प्रदर्शित करेंगे, इसका मान हमेशा क्या होगा, ऋणात्मक होगा। उसके बाद प्रतिबिंब की जो दूरी होगी, प्रतिबिंब की जो दूरी होगी, याद रखिए इसको हम भी से इंडिकेट करते हैं, और भी का मान दो कंडीशन में याद रखिए, जब प्रतिबिंब आपका वास्तविक बने तो भी का मान क्या हो जाएगा, ऋणात्मक, और जब प्रतिबिंब आभासी बनेगा तो भी का मान क्या हो जाएगा, धनात्मक। याद रखिए वास्तविक प्रतिबिंब के लिए, वास्तविक प्रतिबिंब के लिए भी का मान ऋणात्मक, न्यूमेरिकल में इसको याद रखिएगा, वास्तविक प्रतिबिंब के लिए भी का मान ऋणात्मक और आभासी प्रतिबिंब के लिए भी का मान क्या होता है, धनात्मक होता है, ठीक है ना। अब फोकस दूरी की बात आती है, तो फोकस दूरी में आपको ये याद रखना है, यदि अवतल दर्पण है तो फोकस दूरी ऋणात्मक हो जाएगी, याद रखिए फोकस दूरी, फोकस दूरी आपकी हो जाएगी ऋणात्मक, कब, जब ये अवतल रहेगा तब, अवतल रहेगा तब, और फोकस दूरी हो जाएगी धनात्मक जब ये उत्तल दर्पण रहेगा तब, ठीक है ना। तो ये था चिन्हों के नियम। इसके बाद हम सूत्र का निगमन करेंगे कि यू भी एफ में क्या संबंध होता है। उसके बाद हम लोग न्यूमेरिकल पे चलेंगे और जितने महत्वपूर्ण न्यूमेरिकल हैं उसको हम लोग हल करेंगे। तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं। यदि आपको फ्री में नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देंगे टेलीग्राम चैनल का, तो उससे आप जुड़ सकते हैं और वहाँ पे आपको नोट प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो इस वीडियो में इतना है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए आप लोग का अपने channel study with RAKESH SIR।